मोहम्मद अज़हरुद्दीन डेब्यू कर रहे हैं। शायद आप चौंक जाएंगे कि जिन्होंने इतने सारे इंटरनेशनल टेस्ट और वनडे मैचेस खेले हैं वो डेब्यू कैसे कर सकते हैं, लेकिन मोहम्मद अज़हरुद्दीन वाकई में अपने होम पिच पर डेब्यू करने जा रहे हैं। ये होम पिच पॉलिटिकल है, राजनीति की है वो, और अपने घर हैदराबाद में आने वाले तेलंगाना विधानसभा चुनाव में वो जुबली हिल्स नाम के एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से विधानसभा का चुनाव लड़ रहे हैं। वो प्रत्याशी हैं कांग्रेस के, और ऐसा नहीं कि राजनीति का उन्हें कोई अनुभव नहीं है, वो सांसद रह चुके हैं, लेकिन इस बार पहली बार वो अपने होम पिच पे यानी तेलंगाना में चुनाव लड़ रहे हैं। अज़हर, आपका स्वागत है बीबीसी में। हैदराबाद और मोहम्मद अज़हरुद्दीन ये सब देश दुनिया जानती है, लेकिन इतने सालों बाद यहाँ की पॉलिटिकल पिच पे डेब्यू करने के आपके मन में कैसे आई?
जी। देखिए, मैं लास्ट ईयर इलेक्शन नहीं लड़ा था, लास्ट टाइम ये टाइम मैं लड़ना चाह रहा था, कुछ करना चाह रहा था, क्योंकि मैं दो चार पाँच पाँच छः साल से तो मैं वर्किंग प्रेसिडेंट हूँ यहाँ पे।
जी।
तो मैं मौका देख रहा था कि जुबली हिल्स एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जहाँ पे काफ़ी काम किया जा सकता है, क्योंकि एक चैलेंजिंग कॉन्स्टिट्यूएंसी है, इट्स नॉट ईजी, इतना आसान नहीं है वहाँ पे काम करना, वो चैलेंजिंग है। तो मैं वो चैलेंज को एक्सेप्ट किया और मैं पार्टी से कहा कि मैं जुबली से लड़ना चाह रहा था।
इसके पहले कभी आपके दिमाग में ये नहीं आया, क्योंकि आप 2009 में यूपी चले गए थे, मुरादाबाद से आप सांसद बन गए थे, उसके बाद दोबारा 14 में मौका मिला तो आप राजस्थान चले गए, सवाई माधोपुर।
जी जी जी।
तो वहाँ पे पहले क्यों गए? पहले आपने अपना घर क्यों नहीं चुना था?
नहीं, पहले मुरादाबाद में तो जब मैं ज्वाइन किया था तो पार्टी का हुक्म था कि यहाँ से लड़े मुरादाबाद से, तो मैंने वो भी एक एक्सेप्ट किया चैलेंज, बट पहले तो बहुत रिलक्टेंट था, मैं मना कर दिया था, बट लेकिन जब एक चैलेंज था तो मैंने चैलेंज किया और लोगों ने, मुरादाबाद के लोगों ने मुझे बहुत प्यार और मोहब्बत दी और they, as they say in English, they welcome me with open arms.
क्या फ़र्क लग रहा है? लेकिन आप सांसद थे, 5 साल संसद में थे, वो एक अलग राजनीति थी, यूपी की राजनीति, तेलंगाना की राजनीति बहुत अलग-अलग है। अभी जो आप विधानसभा का चुनाव लड़ने जा रहे हैं, क्या फ़र्क दिखाई दे रहा है?
नहीं, बिल्कुल अलग है, यहाँ के प्रॉब्लम्स अलग है, मुरादाबाद में अलग प्रॉब्लम्स है, लैंग्वेज अलग है, जो तेलुगु लैंग्वेज है। मुरादाबाद में तो आप हिंदी बोल सकते हैं, कर सकते हैं, यहाँ पे भी बोल सकते हैं, पर लेकिन अगर ज़्यादातर तेलुगु में बोले तो अच्छा रहता है, क्योंकि बाज़ जगहों पे लोग तेलुगु ज़्यादा जानते हैं, हिंदी उतना नहीं जानते। बट लेकिन अगर दूसरे अगर हैदराबाद में जाएंगे तो आपको हिंदी और अपनी जो दखनी लैंग्वेज है वो बोल सकेंगे। बट प्रॉब्लम तो सिमिलर ही है, ऐसा कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है। लेकिन लोग चाहते हैं यहाँ पे, जो मैं चाहता हूँ कि गरीब लोगों का अपलिफ्ट हो, अपलिफ्टमेंट होना चाहिए।
कभी-कभी ऐसा सोचा जाता है, बहुत सारी बात करने की, सांसद से वापस विधानसभा में आना एक तरीके का डिमोशन भी माना जाता है, तो आपको ऐसा लगता है?
डिमोशन ऐसा नहीं है कुछ, ऐसा कोई डिमोशन नहीं है। बड़े बड़े लोग नहीं, बड़े लोग भी आते हैं, ऐसा कोई डिमोशन नहीं है इसमें।
बड़ी पिच पे खेलें आप, अचानक छोटी गली वाली पिच पे आए।
आपको काम करने का होता है, अगर क्योंकि जो एम एल ए का जो इलेक्शन होता है विधानसभा में, इसमें ज़्यादा आप काम कर सकते हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूंसी एकदम छोटी होती है, तीन लाख साठ हज़ार सत्तर हज़ार लोग होते हैं। लेकिन अगर आप एम पी की अगर जाएंगे तो वास्ट होती है, वहाँ जगह तो सेवन कॉन्स्टिट्यूंसीज होते हैं, तो उसमें काम करना चैलेंजिंग होता है। बट यहाँ पे भी ऐसा नहीं कि चैलेंजिंग नहीं है, कोई भी काम करना चैलेंजिंग नहीं है, बट चैलेंज तो है, बट लेकिन छोटी कॉन्स्टिट्यूंसी में जल्द से जल्द ज़्यादा काम कर सकते हैं।
2009 ने, नौ में जब आपने चुनाव लड़ा था, मुरादाबाद में गए थे, तब मोहम्मद अज़हरुद्दीन क्रिकेट के इतने बड़े जाने माने खिलाड़ी, लेकिन कांग्रेस का यूपी में एक मुस्लिम फेस करके आपको प्रमोट किया गया था, बहुत बातें उस वक्त हुई थी। अभी भी आप जब विधानसभा पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं अपने घर से, तब भी आपने ऐसी कॉन्स्टिट्यूंसी चुनी है जुबली हिल्स, जहाँ पे मेजॉरिटी मुस्लिम वोटर्स भी यहाँ पे हैं। तो क्या ये अपने आप को एक पॉलिटिशियन लिमिट करना नहीं है एक टिपिकल आइडेंटिटी के लिए?
मैं नहीं समझता हूँ कि इसमें लिमिट करना नहीं, क्योंकि अगर आप देखेंगे जब मैं सवाई माधोपुर में जब टोंक से लड़ा था, मेरे को मेरे में चार लाख पंद्रह हज़ार वोट आए थे, बिल्कुल फिफ्टीन या सिक्सटीन डेज़ के कैंपेनिंग में, बट लेकिन तीन लाख फिफ्टीन थाउजेंड वोट तो खाली अपने उसके आए थे, अपने अदर कम्युनिटी के।
वो मिक्स पॉपुलेशन।
तो उससे आप सोच सकते हैं, उसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरे को हर कम्युनिटी लाइक करती है, ऐसा नहीं कि कोई एक कम्युनिटी लाइक नहीं करती, बट लेकिन जुबली हिल्स तो मेरा घर से नज़दीक है और पास में बिल्कुल लाइक दस पंद्रह मिनट भी नहीं होते, तो मैं समझा कि अगर यहाँ पर जल्द घर से नज़दीक रहूँ तो काम करने में आसानी होती।
आपके सामने ए I am I am है, जो हैदराबाद की ही पार्टी है और एक तरीके का मुस्लिम समस्याओं को लेकर वो Politics करती है, कांग्रेस की तरफ से एकदम अलग आक्रामक तरीके से करती है।
जी हाँ हाँ बिल्कुल उनका अलग है।
उन्होंने भी बहुत कुछ आपके बारे में कहा है, तो आप उनकी राजनीति की तरफ कैसे देखते हैं?
देखिए, बोलने के लिए तो लोग बहुत बोलते हैं, काम बोलने से काम थोड़ी होता है। जितना आप इसका ऐसे बोलने से कोई काम नहीं होता कि एक आदमी पढ़ा लिखा आदमी ऐसे बात करेगा तो इससे कम्युनिटी के लिए ही नुकसान है, इसके ज़्यादातर नुकसान कम्युनिटी के लिए, क्योंकि अगर आप देखना चाह रहे हैं तो जो जो प्रॉब्लम्स हो रहे आई मीन लोगों को जो यूपी में बिहार में, ये भड़काऊ स्पीच से या आप ऐसे टाइप की बातें करेंगे तो डेफिनेटली लोग को लोग को नाराज़गी ज़रूर होगी।
मैं असदुद्दीन ओवैसी का कल शायद एक मीडिया में बयान देख रहा था, उन्होंने आपको कहा कि Azhar is failed politician, is it?
नहीं, उनको बोलिए कि हमसे कहीं जाके दूसरे आई मीन कॉन्स्टिट्यूंसी से लड़े, उसके बाद में जीत के बताएं तो फिर मालूम होता। मैंने तो तेलंगाना से फर्स्ट टाइम जब जॉइन ज्वाइन हुआ, मैंने तो सीधा बाहर इलेक्शन लड़ा। तो ये फेल वेल तो उनके बातें, उन्होंने बो, बोलने की ये बकवास बातें हैं, फेल वेल क्या, ऐसा कोई फेल नहीं। क्या फेल क्या बताइए, चार हज़ार पाँच सौ करोड़ का काम किया मुरादाबाद में, जब भी मौका मिला तो कैसे फेल होते हैं बताइए। और वेल डॉक्यूमेंटेड है, पार्लियामेंट में डॉक्यूमेंटेड है, जो काम किए तो नेशनल हाईवे बनाए। मैंने बात बोलना नहीं चाहिए बट लेकिन आई मीन उनको मेरे ख्याल में जानकारी नहीं है, तो इसीलिए जो जो मुँह का है वो कह रहे हैं।
कांग्रेस बहुत बात कर रही है कि इस बार तेलंगाना में उनके दावे हैं कि हमारी सरकार आएगी, ये होगा वो होगा, लेकिन जब से पहले आंध्र था तब कांग्रेस की बहुत साल तक यूनाइटेड आंध्र में सत्ता थी, लेकिन जब से ये विभाजन हुआ है 2014 में, ना तेलंगाना हो या आंध्र हो, कांग्रेस को पिछले आठ नौ सालों में, दस सालों में यहाँ पे कुछ भी नहीं मिला।
जी ज़रूर।
तो क्यों आपको ऐसा लगता है कि इस बार ही कुछ अलग हो जाएगा?
नहीं देखिए, तेलंगाना मिला आई मीन कांग्रेस की वजह से, ये तो बिल्कुल होना चाहिए, पर लेकिन जो पार्टी है, जो बीआरएस की पार्टी है, वो इतने खुशियाँ मनाए, हमको तेलंगाना मिल गया, हम ये करेंगे वो करेंगे, बट आजकल आज ज़ीरो है, कुछ काम नहीं किया, उनके पूरे स्कीम फेल हो चुके हैं।
जी।
क्योंकि जो भी काम हुआ है वो कांग्रेस के ज़माने में हुआ। जैसा कि आप देखेंगे ब्रिजेस बने, अपने रोड्स हुए, फ्लाईओवर्स हुए, और कई कई तरह के आई मीन हॉस्पिटल्स भी बने। मेरे ख्याल में बहुत सी बहुत सी डेवलपमेंट के काम है कांग्रेस की टाइम में। यहाँ पे उनके प्रोजेक्ट्स पूरे फेल्ड है। अब अगर देखेंगे तो एक बड़ा, सब में बड़ा प्रोजेक्ट है कालेश्वरम का प्रोजेक्ट, आजकल डूब गया है। इतने पैसे लगा, एक लाख बीस हज़ार पैसे लगा, वो क्या किया बताइए। और क्या, और जो स्कीम माइनॉरिटीज़ के लिए क्या किया, वक्फ लैंड पूरा कितना बटोर लिए है, वक्फ लैंड कितना वक्फ लैंड था पूरा आपने आ गया। वक्फ लैंड को बोले कि उसको जुडिशियल पावर देंगे वो लोग, जुडिशियल पावर आज तक नहीं मिला, नौ साल दस साल होने आ रहे।
ये सब जो प्रॉब्लम्स है, समस्याएं, वो सॉल्व करने के लिए ज़रूरी होता है विधायक का या फिर सांसद का एक्सेसिबल होना। मैं हैदराबाद में बहुत ये एक आपके बारे में शिकायत सुन रहा हूँ, लोग बातें करते हैं कि क्या लेकिन मोहम्मद अज़हरुद्दीन एक्सेसिबल होंगे। बहुत सारे करियर में वो तो cricket के वक्त बाहर ही रहे, फिर उन्होंने राजनीति का अपना पहला मंच चुना यूपी जाके, तब वो यहाँ पे एक्सेसिबल नहीं थे। कभी यहाँ पे होते हैं, कभी बाहर होते हैं। तो क्या अगर वो विधायक होते भी हैं तो ये समस्या सुलझाने के लिए क्या वो एक्सेसिबल होंगे?
बिल्कुल एक्सेसिबल है। मुरादाबाद में हम जो इतना काम किया, विदाउट एक्सेसिबल कैसे काम होता होता है? ऐसे हवा में थोड़ी हो जाता, हवा में तो नहीं होता ना काम, काम को करना नहीं, वो तो लोग बोलते रहते हैं, लोग को कुछ बोलने का आता है उनको बोलते रहते हैं।
जो सुन रहा है मैंने वो पूछ रहा हूँ आपसे।
मेरा काम मैं करूँगा, मेरे को पता है।
आप लेकिन क्रिकेट पिच के भी आदमी हैं, तो ये पॉलिटिकल पिच देखते वक्त क्या आपको अभी भी क्रिकेट की तरफ ध्यान है?
डेफिनेटली देखिए, cricket क्रिकेट तो मेरा मेन बेस है ना, क्रिकेट को मैं नहीं छोड़ सकता। आज जो भी हूँ मैं क्रिकेट की वजह से हूँ। अगर आप कोई कहेंगे कि नहीं मैं अगर पूरा छोड़ देगा क्रिकेट का काम नहीं करूँ तो ऐसा तो हो नहीं सकता ना। तो मेरी अर्निंग पॉलिटिकल अर्निंग नहीं है ना, मेरी अर्निंग तो क्रिकेट से है, जो मेरे का वो प्रोजेक्ट है, जो कोचिंग होती है, जो कमेंट्री होती है, उससे अर्निंग है, मेरी पॉलिटिकल अर्निंग थोड़ी है।
लेकिन अभी ये कैंपेनिंग चल रहा है, तब वर्ल्ड कप चल रहा था, क्या आप देख पाए, फाइनल देख पाए इंडिया का?
मैं बिल्कुल नहीं देख देख नहीं पाया मैं वर्ल्ड कप, क्योंकि मेरा भी उस दिन मेरा भी कॉन्ट्रैक्ट था, बट उस दिन इलेक्शन में कैंपेनिंग थी प्रोग्राम से, तो इसी वजह से मुझको मैंने टीवी पे मैं बोल भी नहीं सका।
हाँ। अभी शायद सुना होगा कि बहुत बड़ी cricket को लेकर ही कंट्रोवर्सी चल रही है। आपके नेता राहुल गांधी ने राजस्थान में बात करते वक्त पनौती, फिर विकेट क्रिकेट वर्ल्ड कप का फाइनल में हार जाना, इसके ऊपर बहुत सारी चर्चा हो रही है। अभी इलेक्शन कमीशन की तरफ से उनको नोटिस भी दिया गया है। क्या आपको लगता है बाकी ये पनौती और क्रिकेट वर्ल्ड कप के फाइनल में हार जाना, इसका कोई संबंध है?
उनको जो समझा कुछ सोच के ही बोले होंगे हमारे लीडर राहुल गांधी, ऐसे ही हवा में तो बोलते नहीं, उनके बारे में उनको कुछ लगा होगा, कुछ सोच के ही बोले होंगे। तो देखेंगे अब क्या होता है आगे चल के।
लेकिन आप क्रिकेटर हैं, क्या इसकी वजह से मैचेस हारे जाते हैं?
मैं उनके नहीं, डेफिनेटली मैं नहीं, देखिए ये तो बातें अब होता है ना, तो अभी लोग अभी बाज़ हो जाता है, लोग लोग भी कहने लग रहे हैं, राहुल गांधी खुद अकेले नहीं कह रहे, दूसरे लोग भी कह रहे हैं, तो ऐसा देखते हैं।
Mohammad Azharuddin, thank you, thanks a lot, आपने ये समय निकाला।
Thank you, thank you.